रोटी हम सबके घरों में दोस्तों रोज़ बनती है और रोज़ बचती है। कभी दो बजती हैं, कभी चार बजती हैं, कभी छः बजती हैं और हर दिन समझ में नहीं आता कि इनका क्या किया जाए। बासी रोटी खाएँ भी कब तक और कहाँ फेंकें भी इनको। तो नमस्कार फ्रेंड्स, Pratibhastastykitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी कोशिश पसंद आ रही है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक का बटन दबाइए और शेयर भी कीजिए। तो सबसे पहले हम बनाते हैं एक बढ़िया सा नाश्ता। मैं आज चार नाश्ते आपको बनाने बताऊँगी जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अमेजिंग स्वाद वाले हैं। तो सबसे पहले जितने भी मेरे घर में रोटी और पराठे, दो पराठे थे, चार रोटियाँ थी, मैंने सबको लेकर के मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। आप चाहें तो जैसा मैंने किया है इससे थोड़ा सा बारीक भी कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों घर में आपके जो भी अवेलेबल सब्जियाँ, ज़रूरी नहीं है कि मैं जो सब्जियाँ यूज़ कर रही हूँ वही सब्जियाँ आपको डालनी है, लेकिन ये एक तरीका है। आप भी बहुत सारी रेसिपीज़ बनाते होंगे, लेकिन ये सिर्फ एक आइडिया है आपको ये बताने का कि इस तरह से भी आप रोटियों का यूज़ कर सकते हैं। तो जैसा कि आपने देखा होगा, मैंने डाला है जीरा, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट, प्याज, और जब प्याज थोड़ा सा सौते हो गया उसके बाद मैंने इसमें सब्जियां डाल दी। मेरे पास बीन्स, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी था, पर्पल वाला, और मटर थे फ्रोज़न वाले, वो मैंने डाल दिए हैं। आप जो चाहें वो डाल सकते हैं, जो चाहें वो स्किप कर सकते हैं। फिर मैंने थोड़ी सी डाली है मूंगफली। मूंगफली का फ्लेवर हमारे घर में सबको बहुत पसंद है, तो आप इसमें मूंगफली भी डालेंगे ना तो इसका जो जब क्रंच आता है मुंह में तो बहुत अच्छा लगता है। जब तक हमारी सब्जियां पक रही हैं तब तक हमने क्या किया है, दही लिया है। दो बड़े चम्मच दही लेकर के मैंने अच्छे से यहाँ पर फेंट कर इसको रख लिया है। जब दोस्तों हमारी सब्जियां इस तरह से गल जाएंगी ना तो हम क्या करेंगे, इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे। जो भी मसाले, मिर्ची आप कम खाते हैं तो कम डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर हल्दी डाली है और डाला है लाल मिर्ची पाउडर और नमक। और उसके बाद में हम इसको थोड़ा सा दही डाल दिया हमने एक बड़ा चम्मच भरकर, और इसमें थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है। थोड़ी देर में क्या होता है ना कि दही फट जाता है और दही का जो फ्लेवर है वो पूरी सब्जियों में आ जाता है। दही डालने से इसका कलर, टेक्सचर और टेस्ट तीनों ही बहुत अच्छे आते हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार। पाँच से दस मिनट में ये बढ़िया सा नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो जाता है। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि बहुत हेल्दी नाश्ता होता है। मैं आज जितने भी नाश्ते आपको बताऊंगी वो हेल्दी नाश्ते ही हैं, क्योंकि मैं डीप फ्राइंग से खुद घर में बहुत ज़्यादा बचती हूँ, तो मैं वही चीज़ें आपके सामने लेकर के आती हूँ। इसको एक छोट थोड़ा सा खट्टा मीठा फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पर शक्कर पाउडर भी ऐड किया है। और इसके बाद में मैंने नींबू का रस डाला था, आपने देखा होगा, धनिया पत्ती डाल करके और काली मिर्च डालकर इसको चला दीजिए। ऊपर से चाहें तो थोड़ा सा घी डालिए या बटर डालिए और फिर आप इंजॉय कीजिए। बहुत बढ़िया बनता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट है, अभी तीन रोटी बच गई थी, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ। फिर मैंने एक रेसिपी बनाई और जो बहुत पसंद आई घर में सभी को, तो मैंने सोचा आपके साथ फिर से शेयर कीजिए। यहाँ पर हमने तीनों रोटियों को लेकर के ना दोस्तों अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड कर लिया। पहले आपने देखा होगा कि हमने थोड़ा सा दरदरा रखा था, यहाँ हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया। जितना हमारा रोटी का चूरा है उतना ही हमने यहाँ पर सूजी लेना है और उसका आधा लेना है दही। इनको लेकर के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे कायदे से, ताकि दही पूरी हमारी सूजी और रोटी का जो चूरा है ना उसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। अभी ये तो गा-, बहुत गाढ़ा टेक रहेगा हमारा जो बैटर है ना तो इसमें हम थोड़ी से पानी मिलाएँगे। पानी मिलाकर अच्छे से चलाएँगे। ये देखिए, इस तरह से हमने इसको चलाया है और चलाते हुए ना ये एक बढ़िया सी थिक कंसिस्टेंसी वाला बैटर तैयार हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बेसन। बेसन डालने से इसका जो टेस्ट है वो बहुत इन्हेंस हो जाता है, क्योंकि जो रोटी का आटा और सूजी है उसके साथ जब बेसन मिल जाता है तो टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। तो ये देखिए हमने यहाँ पर डाल दिया बेसन। अगर आपके पास नहीं है ना तो आप बिना बेसन के भी बना सकते हैं। और इसको हमने ढककर रख दिया लगभग बीस बीस और अब देखिए बीस मिनट के बाद ना इसका टेक्सचर कुछ इस तरह से है। बेसन और सूजी दोनों ही फूल गए हैं और जो हमारा रोटी का चूरा था वो सूजी में मिक्स हो गया है। यहाँ पर भी दोस्तों मैं जो सब्जियाँ डाल रही हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आप वही सब्जियाँ लें, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कुछ ऐड कर सकते हैं, कुछ रिमूव कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर गाजर ली है, बीन्स ली है, शिमला मिर्च और स्वीट कॉर्न मेरे पास रखे हुए थे। फ्रोजन कॉर्न मैं हमेशा फ्रिज में रखती वो लिए थे। और इसके बाद में इसमें डाल दीजिए आप इनो का एक सैशे। इनो का सैशे डालकर हम चलाएँगे और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि हमारा जो इनो है ना वो अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। तो इस तरह से गाढ़ी कंसिस्टेंसी वाला हमारा ये बैटर हो गया है, बढ़िया सा तैयार। ये देखिए अच्छे से मिक्स ज़रूर कर लीजिएगा। और इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी हल्दी। इतना बढ़िया और हेल्दी नाश्ता बनता है दोस्तों कि आप खुद भी सोचेंगे कि अरे वाह, हम इससे ये भी बना सकते हैं। मैं घर में हमेशा आ, कम ऑयल वाले और डीप फ्राइड चीज़ें मैं बहुत कम बनाती हूँ, तो इसलिए मैं हेल्दी चीज़ें ही आपके लिए भी लेकर के आ पाती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा बैटर तैयार हो गया। एक कोई भी ट्रे ले लीजिए, थाली ले लीजिए, प्लेट ले लीजिए या कोई भी कंटेनर आप ले सकते हैं जिसमें आप इस चिकनाई लगाकर इस बैटर को डाल दीजिए। ये देखिए हमने इस बैटर को अच्छी तरह से इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा टैप कर दीजिएगा और उसके बाद इसके ऊपर मैंने डाली है थोड़ी सी कलौंजी और सफ़ेद तिल और इसके बाद में थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। उससे क्या होगा ना, दिखने में बहुत सुंदर लगता है और टेस्टी भी हो जाता है। फिर हमें भाप में इस तरह से इसको पकाना है। इसको आप रख दीजिए, लगभग 20 से 25 मिनट हमको लगते हैं इसको पकाने में। 25 मिनट हो गए हैं और अब मैंने इसको हटाया है तो देखिए कुछ इस तरह का सीन मेरे सामने आया। देख कर ही ऐसा मन करने लग गया ना खाने का। ये देखिए चाकू में लगा कर देखिए, अगर नहीं चिपक रहा है तो हमारा ढोकला बन करके तैयार हो गया है। दोस्तों डिपेंड करता है कि आपका ढोकले की क्वांटिटी कितनी है, टेम्परेचर जो हम हमें पकाना है वो भी उसी के ऊपर डिपेंड करेगा। तो ये देखिए हमने इसको पीसेज में कट कर लिया है और अब मैं इसको पलट देती हूँ। पलटने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कितना अच्छा बन करके ढोकला तैयार हुआ। ये देखिए इसके छोटे छोटे मैंने पीसेज कर दिए हैं ताकि हमें खाने में आसानी रहे और सर्व करने में। ये देखिए एक जैसे बढ़िया से मैंने पीसेज कर दिए हैं। अब आप इसको ऐसे भी खा सकते हो चटनी के साथ में, पर मैं इसे थोड़ा सा और टेस्टी बना रही हूँ। इसमें थोड़ा सा एक पैन में डाला है हमने तेल और उसमें डाल करके थोड़ी सी राई के दाने मैंने थोड़े से डाले थे, भूल गई थी डालना, तो मैंने यहाँ पर बीच में स्पेस कर दिया है और मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। आप शुरू में ही तिल और राई दोनों चीज़ों को डाल दीजिएगा और फिर इसको पाँच से दस मिनट आप धीमी आंच पर इसको क्रिस्पी होने तक आप इसको फ्राई कर लीजिए। फ्राई नहीं, सॉरी, शैलो फ्राई करना है हमको, शैलो फ्राई ज़रा सा तेल डालकर ही करना है आपको। ये ब्राउन सा हो जाएगा ना क्रिस्पी करारा, और उसके बाद आप इसको चटनी से खाइएगा ना दोस्तों, आपको लगेगा ही नहीं कि आपने रोटी का ही कोई डिश खाई है। नेक्स्ट आते हैं कि रोटी फिर से दो बज गई किसी एक दिन मेरे घर में, तो मैंने क्या किया, शेजवान सॉस लिया और पिज़्ज़ा सॉस लिया। शेजवान सॉरी शेजवान चटनी और पिज़्ज़ा चटनी, पिज़्ज़ा सॉस को मिलाकर मैंने एक साइड में रख लिया। रोटी पर लगाया हमने बटर। बटर लगाने के बाद में जनरली हमारे घर में आलू की फिलिंग होती है या फिर हमारे घर में पनीर की फिलिंग पड़ी होती है, और नहीं है तो आप आलू के पराठे वाली जो फिलिंग होती है ना वो आप तैयार कर लीजिएगा। और बटर लगा करके हमने शेजवान चटनी और पिज़्ज़ा सॉस को यहाँ पर इस तरह से लगा दिया है। कायदे से पूरा अच्छे से लगा दीजिए और इस तरह से ये देखिए हमारा बढ़िया सा फिलिंग हमने लगा दी है। रोटी के एक साइड में लगाई है, दोनों साइड में नहीं लगानी है। इसके ऊपर आप रख दीजिए इस जो हमारा अनियन होता है ना, प्याज, प्याज को गोल छल्लों में काट लीजिए। आप चाहें तो बारीक भी डाल सकते हैं, लेकिन गोल से जो मज़ा आएगा ना वो बारीक वाले कटे हुए प्याज से नहीं आएगा। तो इस तरह से हमने छल्लों को रख दिया। छल्लों के रखने के बाद में ना आप इसके ऊपर चीज़ को ग्रेट कर दीजिए। चीज़ क्यूब हम कब हम सबके घरों में होते ही हैं, जिस घर में बच्चे हैं वहाँ चीज़ क्यूब तो ज़रूर मिलेंगे। तो इस तरह से एक चीज़ क्यूब को अच्छे से आप ग्रेट कर दीजिए। इसके ऊपर डाल दीजिए आप ऑरिगेनो और पिज़्ज़ा की सीजनिंग आप चाहें तो डाल सकते हैं। इस तरह से फोल्ड करिए और फोल्ड करने के बाद में इसे आप रख दीजिए सैंडविच मेकर में। अगर आपके पास सैंडविच मेकर नहीं है तो आप इसको बहुत अच्छे से तवे पर सेक सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत अच्छा सा सैंडविच आपका बन करके तैयार होगा। ये देखिए हमने इसमें रख दिया है और अब मैं इसको निकालती हूँ तो आप देखिएगा, ये जब आप खाते हैं ना तो प्याज का जो क्रंच है वो इसके टेस्ट को इतना इन्हेंस कर देता है कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। और सबसे बड़ी बात है झटपट बन जाता है। आप ऑफिस से आए हैं या आप शाम को आपको लग रहा है भूख लगी है, दो रोटियां पड़ी हुई हैं और फ्रिज में जनरली आलू या पनीर की फिलिंग तो रखी होती है, आप इसमें उसको डालिए, चीज़ ग्रेट कीजिए और बच्चों को भी दे दीजिए। बच्चे खेल कर आते हैं या ट्यूशन से आते हैं तो हमें अक्सर ज़रूरत पड़ती है उनको कुछ देने की कि क्या खिलाएं, तो आप इस तरह से इसके ऊपर सॉस लगा दीजिए और फिर आप बच्चों को दीजिए। देखिए कितने मज़े से बच्चे खाएंगे। नेक्स्ट है ये देखिए फिर दो रोटी बच गई हैं तो मैंने अब इनका क्या किया, आप देखिए आगे चल के बताते हैं आपको। दो रोटियों को अलग रख दीजिए। इसके बाद हमारे घर में अगर आपके पास पनीर है तो आप पनीर लीजिए। पनीर को लेने के बाद इसको अच्छे से आप क्रम्बल कर लीजिए। मेरा पनीर आप देख रहे होंगे थोड़ा सा वाइट सा दिख रहा है। मैं घर पर ही पनीर बनाती हूँ और बना संडे को बनाकर एक हफ्ते के लिए रख लेती हूँ, जिससे मेरा पूरे हफ्ते बहुत आराम से काम चलता रहता है। तो इस तरह से हमने पनीर को कर लिया है क्रम्बल। इसमें डालिए बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। मिर्च की मात्रा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैं हमेशा हर वीडियो में यही बोलती हूँ कि मिर्च चूँकि सबका अलग-अलग मैटर होता है, कोई कम खाता है कोई ज़्यादा खाता है, उस हिसाब से आप मिर्च की क्वांटिटी रख सकते हो। और बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च को अवॉइड ही कीजिए। काली मिर्च, अमचूर पाउडर और चाट मसाला डालकर, थोड़ी सी लाल मिर्च डालकर मैंने अब इसको चला दूंगी मैं, तो एक बढ़िया सी फिलिंग हमारी तैयार हो जाएगी। और इसके बाद हम बनाते हैं इसका बहुत ही बहुत ही अमेजिंग सा नाश्ता।
ऐसा नाश्ता कि अगर आप मेहमानों को भी खिलाएँगे ना तो मेहमान भी बोलेंगे कि अरे ये रोटी का नाश्ता है। तो फिर हम नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। फिलिंग को तैयार करके एक साइड रख दीजिए। यहाँ पर एक बाउल में लीजिए थोड़ा सा बेसन, नमक डालिए उसमें, थोड़ा सा डालिए उसमें जीरा और उसके बाद में हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल और थोड़ा सा इसमें आप डाल दीजिए बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने के बाद यहाँ पर हमने ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालकर अब इसको आप एक अच्छा सा बैटर तैयार कीजिए। विस्कर से चलाइए, चलाते हुए ना जब ये अच्छा सा बैटर के रूप में पानी धीरे धीरे मिलाइए। जब भी आप पकौड़े का किसी भी चीज़ का बेसन के साथ घोल बना रहे हैं तो बेसन में जो है पानी को एब्जॉर्ब करने की क्षमता कम होती है। तो बेसन क्या करता है, बहुत जल्दी पानी पकड़ लेता है और हमारा घोल पतला हो जाता है। तो बेसन में हमेशा आप पानी धीरे धीरे करके मिलाएँ, जितनी ज़रूरत पड़ रही हो उतना पानी मिलाइए। और इस तरह से बढ़िया सा बैटर हमने कर लिया है तैयार। ये देखिए अच्छा सा विस्क करके हमने बैटर तैयार कर लिया। और अब मैं इसमें थोड़ी सी डाल दूँगी हल्दी। हल्दी पाउडर दोस्तों केवल कलर के लिए है, आप इसको बहुत आराम से स्किप कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि मैंने यहाँ पर डाला है तो आपको भी डालना ही है। और ये देखिए हमारा बेसन का बैटर हो गया तैयार। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारी दो रोटियाँ हैं इनको हम रखेंगे इस फ्लैट सरफेस पर रखिएगा इस तरह से। इसमें लगाइए हरी चटनी। आपके पास अगर चटनी नहीं है तो आप इसमें इमली की चटनी लगा सकते हैं, आप इसमें टोमेटो सॉस लगा सकते हैं, ये आपके घर में अवेलेबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है। और इस तरह से भले ही रोटी आपकी टूट रही ना, टूट जाने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इस तरह से एक रोल सा बना करके हम कर लेंगे तैयार। और इस रोल को पता है दोस्तों हम क्या करेंगे अब नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर मैंने फिर से अपनी एक ट्रे में लगाया है चिकनाई और इसके बाद जो हमने अपना रोल तैयार किया था उसको हम इस बेसन के घोल में लपेट देंगे और लपेटने के बाद में हम इसको रख देंगे अपनी जो हमारी ट्रे जिसमें हमने चिकनाई लगाई है वो। जो भी आपके पास है, थाली, प्लेट आप कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन लीजिएगा स्टील का ही क्योंकि हम इसे स्टीम करेंगे। और इसके बाद में इस तरह से लपेटते हुए आप इसको बेसन के घोल में लपेट करिए। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा अगर आपको खुला हिस्सा दिख रहा है तो आप उसको बेसन से फिर से लपेट कोट कर दीजिए। और इस तरह से मैंने पहले ही पानी रख दिया था, इसको स्टीम होने दीजिए। लगभग 20 से 25 मिनट लगते हैं इसको स्टीम होने में। बेसन पूरी तरह से पक जाता है, फिर आप इसको निकालिए और निकाल करके हमें इसको क्या करना है कि छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। ये देखिए अब इसको आप निकालेंगे ना, चूँकि हमने चिकनाई लगाई थी तो बहुत आराम से ये निकल भी जाता है। निकाल करके एक फ्लैट सरफेस पर रखिएगा। इस तरह से देखिए मैंने इनको सबको काटते हुए आराम से अच्छी तरह से निकाल लिया है। तो ये देखिए हमने सबको निकाल लिया है, मैंने यहाँ पर रखा है। अब इनको आप मन चाहे पीसेज में काट सकते हैं। ये देखिए मैंने इनको अच्छी तरह से काट लिया है और काटने के बाद में ये देखिए मैं आपको कटा हुआ हिस्सा दिखाती हूँ, अंदर से भी कितना अच्छा लग रहा है। कोई कहेगा कि ये रोटी का बना हुआ है। ये देखिए अब हम इनको करेंगे थोड़ा सा फ्राई। फ्राई मीन्स थोड़ा सा तेल डालना है, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है। आप देखते देख रहे होंगे मैंने डीप फ्राई करके कुछ भी नहीं बनाया है, क्योंकि हम नॉर्मली भी इतना घी तेल खा लेते हैं ना कि नाश्ता तो कम से कम हमें हेल्दी ही बनाना है। तो यहाँ पर हमने डाला है तिल डाले हैं, करी पत्ता डाला है और थोड़ा सा राई के दाने डाल करके इनको आप रख दीजिए और लो टू मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक हमको इनको सेक लेना है ताकि ये खाने में बहुत अच्छा, आप इनको ऐसे भी चटनी से खाएँगे ना तो भी ये बहुत अच्छे लगते हैं। और इनको दो, इनको अच्छे से टर्न कर दीजिए, पलट दीजिए ताकि ये दोनों तरफ़ से अच्छे से सिक जाएँ। तो ये देखिए हमने इनको पलट दिया है और ये अच्छे से सिक करके, तो दोस्तों ये देखिए हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। इसे हमने हरी चटनी के साथ सर्व किया है। जल्दी ही मिलते हैं नई वीडियो के साथ में, आप बना करके देखिए। Thank you.